एकचरीय रैखिक समीकरणों का परिचय। पूर्व के अध्याय में हमने बीजगणितीय व्यंजकों जैसे 2x, 3y घटा 4, 5xy, x वर्ग जोड़ 1, x वर्ग जोड़ y वर्ग, 4x जोड़ 3y और इत्यादि को देखा है। उपरोक्त व्यंजकों में कई में एक से अधिक चर हैं। उदाहरण के लिए 4x जोड़ 3y में दो चर हैं। एक रैखिक चर वह चर है जिसकी व्यंजक में दिखाई देने वाली उच्चतम घात एक है। व्यंजक जैसे 2x, y भाजक 2, 5x ऋण 1, 3y जोड़ 8, 1 भाजक 2 गुणा x जोड़ 1 सभी रैखिक समीकरण हैं। ये व्यंजक रैखिक नहीं हैं। वे समीकरण जिनमें केवल एकचरीय रैखिक व्यंजक होते हैं, उन्हें एकचरीय रैखिक समीकरण कहा जाता है। कोई बीजगणितीय समीकरण दो बीजगणित व्यंजकों की समानता का कथन होता है। इसमें एक बराबर का चिन्ह होता है। बराबर के चिन्ह के बाईं ओर का व्यंजक वाम पक्ष या LHS होता है। बराबर के चिन्ह के दाईं ओर का व्यंजक दक्षिण पक्ष या RHS होता है। यदि चर के कुछ मान के लिए LHS और RHS के व्यंजकों के मान बराबर होते हैं तो उस मान को समीकरण का हल कहा जाता है। उदाहरण के लिए रैखिक समीकरण 2x घटा तीन बराबर सात में यदि हम x को 5 रखते हैं तो LHS RHS के बराबर बन जाता है। इस प्रकार हम कहते हैं कि 5 समीकरण का हल है। दूसरी ओर x बराबर 10 के लिए समीकरण का हल नहीं है।